तो झायवदालम का क्यार भरा नमस्कार कई सारी लोग पूछ रहते कि आपका इंटर्विओ कैसा गया उस इंटर्विओ में चाहिं क्या क्या सवाल नहीं तो उसे वक्त नहीं मिल पा रहा था तो आज तो टाइम मिला है तो मैंने तक मेरा दूसरा ही नंबर सब्सक्राइब क्या हुआ इंटर्वू में पढ़ गया तो मैंने गया और मुझे मैं गया तो मैंने देखा कि कि हम बूर्ट कौन सा है तो काफी बच्चों में चर्च थी कि कर दो सब्सक्राइब किस्मत अच्छा साथ दिया एक अच्छे बूर्ट बराइटर ध्या तो मैं अंटर्व्वू में अर्दली मुझे ले के गया और सामने ख़़ा कर दिया गेट पहले खोल दिया मुझे मुझ निया अनको कोई लीडिन होते हुए विश करना पढ़ता है उनको जादा सम्मान देना पढ़ता है तो लेडिस क सब्सक्राइब कोई आपका लेडी मेंबर नहीं है तो मैं आपना आराम से बैठ गया तो पूछा और कैसे हैं तो क्या कर रहा है आज का आज का लाग तो कि हम लोग इंटर्व्यू को दरान कुछ हम लोग यह सोचते हैं कि इंटर्व्यू हमारी दिशा में भून जाए इंटर सब्सक्राइब को सुनने में थोड़ी से दिक्कत आया होगी आपनों को पता है कि मैं तेज बोलता हूं तो मजह लिया गया है नेपाल में नेपाल से सटे गाउं है एक ब्लाक हमारा है उसमें मैं गाउं में पढ़ा रहा हूं अच्छा तो मुझे पता था कि जब जहां भी पता तो कोई बंदा रहका कि नहीं करते हैं यह कहाँ पर यहाँ पर हम पर सीमा जतने वी आपरी लोग हो ले कर आते जातें और वह भी होते हैं लेकिना वी या लेकिन सीमा आथ तो अध्यापक है तो आप अपने प्रात्मिक सिच्छा में क्या सुधार करेंगे तो अधिकारियों में अच्छा करेंगे तो इस सवाल किया कि माल लीजिए आपके स्कूल में 65 साल की बुजर्ग महिला आती है तो उसको आप क्या बताएंगे कि युक्ति प्रदे सरकार के लिए कौन-कौन सी युजरा चला रही है तो मैंने बताना सुरू किया व्रिद्ध है 50 साल की है तो व्रिद्धा प्रेंशन चलेगा अगर उनके घर में कोई बीटिया है कोई घड़की बगार है केजी से लेकर पीजी तक सरकार क्या कर रही है मुफ्ति सिच्छा लेकि आई है बच्चियों के लिए तो उन्होंने ब दो अज़िटेशा यहां बताएं की बाता भारत का लिए तो तो अच्छा एट रफॉत बताने के प्यास करें आख था थीक है पाद्यापक है गाउस के लोग तो आपके पास आता ही हो कि अरे माट साब लेंग्वेज ऐसा बोले अरे माट साब तो यह फार्म बढ़ने बहर कि आद़ाते हैं की आप उनकी मदद करते हैं। दम्हेस करने के बाद जितने से मदद करने के बाद जितनी भी मुझाऊहितुत देचार Sortpping में रीपास आते हैं। इसके बाद वो क्या करते हैं जो सवाल होता है त्रांसवर कर देते हैं दूसरी में ने का अच्छा आप सिथ्यक शिचक है ध्यापक है अच्छा ही गाओ की सिच्चा और सहर की सिच्चा में क्या पर होता है अच्छा है और अच्छा कर देखा है। मैंने अच्छा की अच्छा कि इतिहास की विद्यारती हैं तो कौन सा सेग्मेंट आपको बहुत ज्यादा अच्छा लगता है ये प्राची में अच्छा लगता है मुझे लगता है कि मुझे लगता है कि मुझे लगता है उत्तर प्रदेश में कौन-कौन से प्राचीन अभिल्यक पाए गया अब में बताना सुझ किया असुका साम ने और बता है कि हमारे जिलिमें क्या करते हैं कि करके करते हैं कि मिला हुआ कि किस काल का है मैंने कहा कि महात्मा बुद्रकाल का है अभी उसे विवाद चल ला है जब तक पूरी खुदाई नहीं कर लेती है जब तक अपने वह रिजर्ट नहीं देती है तक अभी कुछ कहना मुस्किल है कि अठर मुर्मा वा अची बात है और यहां याद नहीं आ रहा है अ रहो है जाधा है अन्कॉर्ट देखिए एक अंतरराष्टि समझ के लिए अंगरेजी भासा को соврем . सब्सक्राइब करें अगर बड़ बड़ी कंपनीज अपने यहां जो जॉब होती है उसके लिए जरूरी है प्राइविट सेक्टर में अच्छे में सी कंपनीज में आपको जॉब करना चाहते हैं उसके लिए जरूरी है यह जाए लिए जरूरी है कि अब इतक्राइब करना चाहते सरकारी नहीं है वहां दो अच्छा काम करना चाहते हैं तो इतिहास की विद्यारती है तो इतिहास लेखन के बहुत हला मचा है कि क्या आप को नहीं लगता कि इतिहास को दुबारा लिखा जाना चाहिए कि गया है तो इतिहास को पहले सबाटन सबाटन इतिहास लिखन नहीं था अब आ गया है अब दलतों को आवाज बनाके महिलाओं को आवाज बनाके इतिहास को लिखा जा रहा है तो मैं ने का सार जैसा कि मैं अध्यापक हूं और बच्ची मेरे केंदर में रहते हैं और बच्चो कोई लेकर मैं कहना चाहूंगा कि अगर बच्चों के जडिश्टिकॉर्ण से इतिहास लिखा जाए जो और मुझे लगता है कि एक बार परयास जरूर्याश होना चाहिए थांता क्या आधने काल में अधुनी काल में भी एसा मुझे कोई ग्रंद दिखान दिता जो बता पाए कि बच्चों की दसा ऑर दिशा क्या तो मुझे लगत लगता है यह बच्चों के दिश्ट को से बच्चों को ही किंदर मानकर अगर इतियास को दुबारा लिखा जाए तो मुझे लगता है एक बार पर्यास की बारे में होना चाहिए सब्सक्राइब लंचैने विक्सित देश को जाने को लेकर आपका कहा ना है हमने कहा कि हम जैविबित्त को सनचित करने का प्रयास करते हैं हम वसुद्या कुटुमकम की बात करते हैं, हम यह नहीं कहते हैं कि सिर्फ टाइगर को ही बचा है, हम अन जितने में जिवजनतु हैं, सबको बचाने का प्रयास करते हैं, हैदराबाद में जो हमारा सम्मिलन जवित्ता का हुआ था भारत में असोक को नाम लेकर हमने समुदित किया था, तो यह जो जो जैवित्ता को सरज़त करने की प्रंपरा है, हम आज की प्रंपरा नहीं है, वह हमारे बहुती प्राचीन प्रंपरा है, जो असोक के काल से अभी तक चली आ रही है, मुझे लगता है कि सिर्फ टाइगर की बात में नहीं करना हूँ, और भी जितने अपने देश की बात करो, तो यह हमारे राष्ट की पहचान से भी जुड़ जाता है, तो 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 यह मुझे लगता है कि इसलिए ज्यादा भारत या इतनी भी लोग है परसांद इसको संचित करने के लिए, तो वह खुस नहीं है, वह जर्श्टिवाई का फिर उखर संतुश होने का हुपनेकर तो ाक स्वाल मैं लग्सकुए का ने मैं तो वहां सी हो क्या कटिया है, था हो कि है Bellww हो कियाadores नती है वह याद कि नहीं आ रहा है को सब्सक्राइब कि अब देखें अब जितने तीन लोग है तिन ज्यादा एजड़ें यह थोड़े से थोड़े से मल्द फूलना में थोड़े से यह रहां आप अच्छा बताईए आप अच्छा बताईए यह आप कौन साब बहुत जादा तरकी कर रहा है और वो नंबर बन प्यार्श भारत ने नहीं हिसाब मेरे हिसाब से महराश्ठ ज्यादा और प्रकति पहां ज्यादा तरकी है तों प्यों क्यों तो और कि कोस्टल नायें है उनका सब्सक्राइब उन्हें के शौग ज्यादा है उन्हाज्ट प्रतिवक्ति आये बहुत ज्यादा है सब्सक्राइस करें कि महाराश्ट किया आगे है जो आगे नहीं है इस बसे सुनन करा ऑचा यूपीय से तुलना करेब तिहीं कि सब्सक्राइब तो इसे निवेस करने में लोग यहां डर रहें और हालक और जनसंख्या भी ज्यादा होने की वज़ा से यहां परियास कर रहे हम परेंगे और हमारे ग्लोबल इनवेश्टर समीट आया है और त्यारी कर रहा है तो अब त्यारी कर रहा है तो यहां त्यारी करते हो गए तो नहीं आपको ज़़ी को मैं सलाम करता हूं तो सवाल उन्होंने सुना हुआ था तो नहीं का आप त्यारी कर रहा है क्या कारण था कि आप अभी तक सफल नहीं होता है मैलेने के कहुंद कर लें के लिए लगते वहां कोई इसके बारे में बात करने वाला नहीं था ऑग मैरी तैयारी स्य अब स्वाल को ने समस्था है तो इनका अच्छा विद्याती हैं किस वेक्टि से प्रोहवित हैं ने कहा क्यूं मुझे आत्म दीपवह और मध्यमार्ग मुंने बहुत में बहुत प्रोहवित करता है तो ऐनी आख गाओं की एरियामे को तैयारी करने वाला नहीं था कोई शाथ में नहीं था संसाधन नहीं था कोई श्रोण नहीं था टॉन आपको जलाया कि आपि गर० आहिए कंफर टीरिक्रम के बात करा है क्यां दोनों मिला के बताईए तो प्रफी इंगा सब्सक्राइब करें तो उन्होंने शुना हुआ था कि जन संख्या उत्तर प्रद्श के लिए समस्या है जन संख्या कि अभी साफ मांते हैं राजिया इभी साफ नहीं मना सकता है अगर्म जो हमारی मानों है.. बगहां बतले cya i.e.. अगर उसको तो कि जुशत के माधा है.. hai.. उसको स्किल्ल नहीं दे पाते हैं उसके आथों में रोज़गार पाते हैं.. अगर उसको संसाधनन के हमारी नहीं परवेश्या करने बन चाहिए रहे हैं लेकिन क्या किया है उन्होंने अपने हर एक को इस्किल दे रखा है अब मैंने जहां तक सुना है और एक बहुत ही मिनिमुम में वो लोग उत्पात त्यार कर लेते हैं और अगल वगल जितने इनके दें से वहाओ उसको डंप करते तो मुझे लगता है कि उनके पास एक इस्किल है और इस्किल पिनाते हैं पर देश जो है वह लालबी आगे बट रहा है तो उन्हें ने का ठीक है सर जाहिए आपका इंटर्व्यू खत्म हुआ अब इंटर्व्यू खत्म नहीं हुआ था इंटर्व्यू कहानी यहां से भी खोल लिया खोल के मैं लहाँ जाने जा रहा था तब तक कि तीसरे मोपर थे थी उणे मुझे आवाज दे द्यांइख सुनीए तर आईजियू तो आपस में गूंदख्लू हाँ आपने डान्स के वीडियू देखा हूँू हां जहां पे लोहां पे क्या हुआ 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 मैंने इंटर्वी के लिए बनवाया था मैंने का नहीं सर यह बाबु का प्रोराम था तो पूछ रहा है तो अब मुझे पता ही था क्यों कहूं मुझे लग जाए कि अधनी कंपनी के वारे में नहीं पता है तुम पहन रखा तुम को अध्यान नहीं किस कंपनी का है तुम घबड़ बोला तो अधर चमॉल कार रहा है अरे सर चुड़िये जाने तीजें और मुझे आख बरका आख आख रहा है तो अधर चमॉल के एक्सप्रेशन से मुझे लग गया था कि इंटर्व्यू मेरा ठीक गया है क्योंकि इस तक एक्सप्रेशन को नहीं मिलता हुआ तो मुझे दिल में सुकून लेकि मैं मुस्क्राहट लेकि और सबको मैं धन्यवाद दिया अधन्यवाद करके मैं क्या लग जया था कि हम वह मेरे जवाब से इस बार संतुष ने पिश्री बार तो हरी किसी सवाल पर ने संतुष न जड़ा रहे इस बार लगता था ठीक है को इंटर्व्यू अच्छा गया है तो खैर उम्मीद कर सकते हैं अच्छे के लिए लेकिन सब इसका खेला है किसमत का ख बढ़ना ठीक है तो यहीं था फिल मेरा इंटर्व्यू आपको करसा लगा आप जिरूर कमेंट करके बताएगा ठीक है और हाँ आप कॉलों नहीं किया तो कॉलों कर लिजिएगा और अगर आप यूट्यूब पेस को देख रहा हूंगे तो तो सब्सक्राइब को ठीक है कर दोस्तर